Hello and welcome to my YouTube channel my classroom. आज हम क्लास सिक्स का चैप्टर सेकंड आरंभिक मानव की खोज में करेंगे। इस चैप्टर में हम देखेंगे कि आरंभिक मानव क्यों घूमते थे, उनकी जानकारी कैसे मिलती है, रहने की जगह निर्धारित करना, पाषाण औजारों का निर्माण, आग की खोज, बदलती जलवायु, कौन क्या करता था, पाषाण काल। ओके, now we start. मानव इधर उधर क्यों घूमते थे? जो लोग उपमहाद्वीप में 20 लाख साल पहले से रहा करते थे उन्हें आज आखेटक खाद्य संग्राहक के नाम से जानते हैं। 20 लाख साल पहले से रहने वाले जो लोग हैं उन्हें आज आखेटक खाद्य संग्राहक कहते हैं। अर्थात आखेटक का मतलब होता है शिकार करने वाला, खाद्य मतलब खाने की चीज़ों का, और संग्राहक का मतलब इकट्ठा करना। ठीक है, तो वो लोग शिकार करके, खाने की चीज़ों का शिकार करके उसे इकट्ठा किया करते थे। उनका यही काम था, वो खाने की चीज़ों के लिए शिकार पे ही निर्भर थे। भोजन का इंतज़ाम करने की विधि के आधार पर उन्हें आखेटक खाद्य संग्राहक कहा जाता है। वह लोग खाने के लिए जंगली जानवरों का शिकार करते थे, मछलियाँ और चिड़िया भी पकड़ते थे। ठीक है, जंगली जानवरों के साथ साथ वो मछलियों को और चिड़िया ये भी खाया करते थे। इसके अलावा वो फल, मूल, दाने, पौधे, पत्तियाँ, अंडे इकट्ठा किया करते थे। हमारे उपमहाद्वीप जैसे गर्म देशों में पेड़ पौधों की अनगिनत प्रजातियाँ मिलती हैं। पेड़ पौधों से मिलने वाले खाद्य पदार्थ भोजन के महत्वपूर्ण स्रोत थे। तो वो लोग खाने के लिए जंगली जानवरों, मछलियों, चिड़िया, इसके अलावा फल फूल, दाने, पौधे, पत्ती, अंडे, ये सारी चीज़ें खाया करते थे। लेकिन ये सारा काम इतना आसान नहीं था। क्यों आसान नहीं था? क्योंकि कई जानवर ऐसे हैं जो हमसे ज़्यादा तेज़ भाग सकते हैं तथा कुछ जानवर हमसे ज़्यादा ताकतवर होते हैं। तो शायद कभी जानवर इंसानों को खा जाते हों और कभी जानवर इंसानों इंसान जानवरों को खा जाते हों, ऐसा भी रहा होगा। लेकिन धीरे धीरे जो इंसान थे वो भी सतर्क होने लगे, डेवलप होने लगे, तो उन्होंने ये चीज़ें सीख ली कि हमें हमारे शिकार को कैसे पकड़ना है। ठीक है, जानवरों के शिकार, चिड़िया या मछलियाँ पकड़ने के लिए बड़ा सतर्क, जागरूक और तेज होना पड़ता है। ठीक, पेड़ पौधों से खाना जुटाने के लिए ये जानना ज़रूरी है कि कौन से पेड़ पौधे खाने योग्य होते हैं, क्योंकि कई तरह के पौधे विषैले भी होते हैं। अब हम हर तरह के पेड़ पौधे तो नहीं खा सकते, बहुत सारे ऐसे भी हैं जो विषैले होते हैं, तो हमें उनकी जानकारी रखते हुए ही उसे खाना होता है। इसके अलावा फलों के पकने के समय की जानकारी भी होती है। हर फल के पकने का अलग-अलग समय होता है, तो हमें फलों के पकने के आधार पर ही उन्हें खाना चाहिए। लोगों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमने का कारण, आपकी बुक में इसके चार कारण दिए हैं कि लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्यों जाते थे, लेकिन इसके चार से भी ज़्यादा कारण हो सकते हैं। तो जैसे कि पहला कारण है, अगर वह अगर वह एक स्थान पर ज़्यादा दिनों तक रहते थे तो आसपास के पौधों, फलों और जानवरों को खाकर समाप्त कर देते थे, इसीलिए भोजन की तलाश में इन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना पड़ता था। ठीक है, अगर मानव एक स्थान पर ज़्यादा स्थान, ज़्यादा दिन तक रहता था तो वो वहाँ की सारी चीज़ों को खा के ख़त्म कर देता था। तो अब उसे खाने के लिए चीज़ों की आवश्यकता होती थी तो उसके लिए वो दूसरे स्थान पर चला जाया करता था। ठीक है? सेकंड पॉइंट है शिकार के लिए। जानवर अपने शिकार व हिरण और मवेशी अपना चारा ढूँढने के लिए एक स्थान पर जाया करते थे। इन जानवरों का शिकार करने वाले लोग भी इनके पीछे पीछे जाया करते होंगे। जो जानवर थे वो भी तो खाने के लिए किसी पे डिपेंडेंट होंगे। तो जब जानवर अपने शिकार के लिए दूसरी जगह जाते थे और मवेशी चारा ढूँढने के लिए दूसरी जगह जाते थे तो जो शिकारी होते थे वो जानवरों के पीछे पीछे दूसरे स्थानों पर जाते थे, ठीक है, वो जाने लगे थे। थर्ड पॉइंट है मौसम के अनुसार। पेड़ों और पौधों में फल फूल अलग अलग मौसम में आते हैं, इसीलिए लोग उनकी तलाश में उपयुक्त के अनुसार अन्य इलाकों में घूमते होंगे। लोग एक जगह से दूसरी जगह जाना स्टार्ट करने लगे थे क्योंकि उन्हें मौसम की भी जानकारी होने लगी थी। अलग अलग मौसम में पेड़ पौधों, पौधे भी अलग किस्म के पाए जाते हैं, तो उनकी तलाश में वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर भ्रमण किया करते थे। फोर्थ पॉइंट होता है पानी की तलाश में। पानी के बिना किसी भी प्राणी या पेड़ पौधों का जीवित रहना संभव नहीं होता और पानी झीलों और नदियों के किनारे बसे लोगों को सूखे मौसम में पानी की तलाश में इधर उधर जाना पड़ता होगा। ऐसा अंदाज़ा लगाया जाता है कि जो लोग थे वो जब गर्मियों के मौसम में या जब भी पानी सूख जाया करता था झीलों का या नदियों का, तो वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते होंगे, क्योंकि पानी हर इंसान के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ठीक, इसके अलावा लोग जो थे वो डेवलप होने लगे थे, तो उन्होंने अपने रिश्तेदारों और दोस्त भी बनाने शुरू कर दिए थे, तो उनसे मिलने के लिए भी वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते होंगे। तो इसके चार कारण हुए: भोजन की तलाश, शिकार के लिए, मौसम के अनुसार और पानी की तलाश में। अब आता है आरंभिक मानव के बारे में जानकारी। पुरातत्वविदों को ऐसी वस्तुएँ मिली हैं जिनका निर्माण और उपयोग आखेटक खाद्य संग्राहक किया करते थे। आखेटक खाद्य संग्राहक के जो लोग थे वो औजार बनाने का काम किया करते थे, जिसके अवशेष पुरातत्वविदों को मिले हैं। लोगों ने अपने काम के लिए पत्थरों, लकड़ियों और हड्डियों के औजार बनाए थे। ये एक शॉर्ट क्वेश्चन भी है कि आखेटक खाद्य संग्राहक किन चीज़ों का इस्तेमाल करते थे औजार बनाने के लिए, तो पत्थर, लकड़ी और हड्डी, ये तीनों चीज़ें ही उनकी चाकू का, उनके हथौड़े का, उनकी सुई का काम किया करते थे। उस टाइम पे ना हथौड़ा था, ना चाकू था, ना सुई थी, तो वो लोग जो औजार बनाते थे वो इन्हीं तीनों चीज़ों को मिला के बनाया करते थे। अब औजारों का वो क्या प्रयोग करते होंगे उस टाइम पे? फल फूल काटने के लिए करते होंगे, हड्डियों और मांस काटने के लिए, पेड़ों की छाल और जानवरों की खाल उतारने के लिए, इंसान के खाने योग्य जड़ों को खोदने के लिए, जानवरों की खाल से बने वस्त्रों को सिलने के लिए किया जाता था।
अब फिगर में जैसे ये औजार है पत्थर का और इसे मानव जो जड़ है उसे खोदने के लिए इसका प्रयोग कर रहा है। और जो सेकंड फिगर है हमारी राइट साइड, इसमें इस पत्थर का प्रयोग मानव जानवर की खाल से जो वस्त्र बना है उसको सिलने के लिए, तो वो लोग इस पत्थर पत्थर का जो औजार है इसका इस्तेमाल हथौड़े के रूप में भी कर रहे हैं और इसके अलावा सुई के रूप में भी कर रहे हैं। यही औजार वो लोग इस्तेमाल करते थे। उस टाइम के औजार जैसे धीरे धीरे ये डेवलप हुए हैं, ठीक है, ये प्राचीनतम से दस हज़ार साल पहले बनाए जाने तक डेवलप होने लगे, उसके बाद ये गुट्टिका का रूप लेने लगे। अब आता है रहने की जगह निर्धारित करना। पूरा स्थल जहाँ पर आखेट खाद संग्रह के होने के प्रमाण मिले हैं। लोग ऐसी जगह ढूंढते रहते थे जहाँ अच्छे पत्थर मिल सके, जहाँ लोग पत्थरों से औजार बनाते थे। उन स्थलों को उद्योग स्थल कहते हैं, ठीक है। जो लोग थे वो ऐसी जगह ढूंढते थे जहाँ पर अच्छे पत्थर मिल जाए, क्योंकि पत्थरों से ही उनका सारा काम होता था। औजार बनाते थे, पत्थरों की गुफाओं में रहते थे, ऑलमोस्ट काम उनके पत्थरों से ही होते थे। तो जहाँ पर भी वो लोग औजार बनाते थे उसे उद्योग स्थल कहा जाता है, ठीक है। जहाँ पर भी औजार बनाते थे उसे उद्योग स्थल कहते हैं, याद रखना। उद्योग स्थलों पर पत्थर के बड़े-बड़े टुकड़े मिलते हैं और ऐसे उपकरण मिलते हैं जिन्हें लोग इन स्थलों पर छोड़ गए होंगे। वो लोग उसका इस्तेमाल करते थे और वहीं पर छोड़ जाते थे, जो कि अवशेष के रूप में आज मिलते हैं। औजार बनाने के बाद पत्थरों के टूटे फूटे टुकड़े भी इन स्थलों पर मिलते हैं। कभी-कभी लोग इन स्थलों पर कुछ ज़्यादा समय तक रहा करते थे। ऐसे स्थलों को आवासीय और उद्योग स्थल कहते हैं। जहाँ पर वो लोग औजार बनाते थे उसे तो उद्योग स्थल कहा जाता था, लेकिन औजार बनाते बनाते जिस स्थान पर वो लंबे समय तक रह, रह रहा करते थे उसे आवासीय और उद्योग स्थल कहा जाता है, ठीक। अब आता है पुरा स्थल क्या होता है। वह स्थान जहाँ औजार, बर्तन और इमारतें जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं उसे पुरा स्थल कहा जाता है। पुराने समय के जो भी अवशेष हमें जिस स्थान से मिलते हैं उसे हम पुरा स्थल कहते हैं। ये भीमबेटका आधुनिक मध्य प्रदेश का एक गुफा है जहाँ पर लोग रहते थे। आवासीय पुरा स्थल जहाँ लोग रहा करते थे। लोग इन गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि यहाँ उन्हें बारिश और हवाओं से राहत मिलती थी। लोग खुद को सुरक्षित करना भी सीख गए थे। पाषाण औजारों का निर्माण, लोग औजार कैसे बनाते थे, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट है पत्थर से पत्थर को टकराना। जिस पत्थर से कोई औजार बनाना होता था उसे एक हाथ में लिया जाता था और दूसरे हाथ से एक पत्थर का हथौड़ी जैसा इस्तेमाल होता था।
इस तरह आघात करने वाले पत्थर से दूसरे पत्थर पर तब तक शल्क निकाले जाते हैं जब तक वांछित आकार वाला उपकरण ना बन जाए। जैसे कि आप इमेजिन करो कि आपके हाथ में हथौड़ा है और आपने कोई पत्थर या कोई चीज़ ली है, उस पर मार आप तब तक मारोगे जब तक कि एक शेप ना मिल जाए जैसे आपको चाहिए, ठीक है। तो उस टाइम के लोगों के पास हथौड़ा तो होता नहीं था, तो वो दो पत्थर लेते थे और एक पत्थर को तब तक दूसरे पत्थर पे मारते थे जब तक एक परफेक्ट शेप उनको ना मिल जाए, ठीक है। दूसरा आता है दबाव शल्क तकनीक। इस क्रोड एक स्थिर सतह पर टिकाया जाता था, एक जगह पर रखकर फिर उसको हथौड़ी नुमा चीज़ से मारा जाता था और इस क्रोड पर हड्डी या पत्थर रखकर उस पर हथौड़ी नुमा पत्थर से शल्क निकाले जाते हैं, जिससे वांछित उपकरण बनाए जाते हैं। तब तक उस पर मारते थे जब तक उन्हें एक वांछित उपकरण यानी एक परफेक्ट शेप वाली नुकीली चीज़, एक औजार ना मिल जाए। जैसे कि शेप इसमें देखो आप, उस मानव ने एक पत्थर लिया है और उसको दूसरे पत्थर पर मार मार के उसे नुकीला बनाने का प्रयास कर रहा है। और सेकंड फिगर में भी लकड़ी का यूज़ करके या पत्थर का यूज़ करके वो इस तरह उसका इस्तेमाल कर रहा है कि जब तक उस एक नुकीला शेप उसे औजार के रूप में ना मिल जाए तब तक वो उसको प्रयोग कर रहा है, ठीक है। अब आता है आग की खोज। जो कुरनुल की गुफा है, मैप में देखो यहाँ पे कुरनुल की गुफा है, यहाँ पे आग के अवस-, राख के अवशेष भी मिले हैं। यानी मानव ने शिकार करने के साथ साथ औजार बनाना सीख लिया। औजार बनाने के बाद अब वो आग का प्रयोग भी सीख गया था। लेकिन वो लोग आग का क्या-क्या प्रयोग करते थे? तो पहला प्रकाश के लिए, क्योंकि उस टाइम पे लाइट तो होती नहीं होती नहीं होंगी, तो वो लोग प्रकाश के लिए आग का प्रयोग करते होंगे। उसके अलावा वो मांस भूनने के लिए भी करते होंगे, खतरनाक जानवरों को दूर भगाने के लिए। अब मानव इतना डेवलपमेंट, इतना डेवलप हो गया कि वो गुफाओं में रख के भी खुद को सुरक्षित करने लगा और जानवरों से भी खुद को सुरक्षित करना सीख गया, ठीक है। तो मानव का विकास होने लगा। अब आता है बदलती जलवायु। हमारी जलवायु में परिवर्तन हुआ और उसके बाद हम देखते हैं क्या होता है। लगभग बारह हजार साल पहले दुनिया की जलवायु में बड़े बदलाव आए और गर्मी बढ़ने लगी। और जैसे जैसे गर्मी बढ़ी ना, हमारे यहाँ पे घास के जो मैदान थे ना वो भी बढ़ गए। गर्मी बढ़ने से कई क्षेत्रों में घास वाले मैदान बनने लगे। इससे हिरण, बारहसिंगा, भेड़, बकरी और गाय जैसे जानवरों की संख्या बढ़ी। जैसे जैसे घास के मैदान बढ़े, उसे खाने वाले जो जानवर थे वो लोग भी बढ़े। उसके बाद जानवरों के बढ़ने से उनका जो शिकार करने वाले लोग थे वो भी उनके पीछे पीछे आए, ठीक। जो लोग इन जानवरों का शिकार करते थे वह भी इनके पीछे आए और इनके खाने पीने की आदतों और प्रजनन के समय की जानकारी हासिल करने लगे। अब ये लोग जानने लगे कि इनके खाने पीने की क्या आदत है, इनके प्रजनन का क्या टाइम है।
इस काल में मछली भी भोजन का महत्वपूर्ण स्रोत बन गई। कंदमूल के साथ, शिकार के साथ अब लोग मछलियाँ भी तेज़ी से खाने लगे। उपमहाद्वीप के विभिन्न इलाकों में गेहूँ, जौ और धान जैसे प्राकृतिक अनाज उगने लगे थे। अब लोगों ने गेहूँ, जौ और धान धान को भी देख लिया कि वो कैसे उगते हैं। महिलाओं, पुरुषों, बच्चों ने अनाज को भोजन के लिए एकत्र करना शुरू कर दिया होगा। अब वो उसे इकट्ठा करने लगे खाने के लिए। उसके बाद उन्होंने सीख लिया होगा कि अनाज कहाँ उगते हैं, कब पककर तैयार होते थे। धीरे धीरे लोगों ने इन इन अनाजों को खुद पैदा करना सीख लिया होगा। ठीक है? इतिहास में ज़्यादातर जो जानकारियाँ होती है वो सटीकता के साथ नहीं दी जाती है। ऐसा कहा जाता है कि ऐसा हुआ होगा, अंदाज़ लगाया जाता है क्योंकि अवशेष के आधार पर कोई चीज़ कही जा रही है। इसीलिए हम भी ये चीज़ कह रहे हैं कि ऐसा हुआ होगा। तो ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि जो महिला, पुरुष और बच्चे थे उन्होंने अनाज इकट्ठा किया होगा, फिर उन्होंने जाना होगा कि ये कहाँ उगा है, कब पक कर तैयार होता है। धीरे धीरे लोगों में विकास आया होगा। शैल चित्रकला, औजार बनाना, शिकार करना, इसके साथ साथ अब लोगों ने चित्रकारी भी सीख ली। जिन गुफाओं में लोग रहते थे उनमें से कुछ की दीवारों पर चित्र मिले हैं। कुछ सुंदर चित्र मध्य प्रदेश और दक्षिण उत्तर प्रदेश की गुफाओं में भी मिले हैं। मध्य प्रदेश में तो बहुत सी गुफाओं में चित्रकला के अच्छे उदाहरण मिले हैं। इसमें जंगली जानवरों का बड़ी कुशलता से सजीव चित्रण किया गया है। कौन क्या करता था, यानी कि उस टाइम पे जो महिलाएँ, पुरुष या बच्चे थे वो अपने काम का कैसे बंटवारा करते थे? क्या वो अलग अलग काम अलग अलग मतलब कैसे काम किया करते थे, मिलके करते थे या कुछ काम पुरुष करते होंगे, कुछ काम महिलाएँ करती होंगी, ठीक है। आरंभिक लोग शिकार तथा फल मूल का संग्रह किया करते थे। वह पत्थरों के औजार और गुफाओं में चित्र बनाते थे, ठीक है। तो उनके काम थे शिकार करना, फल मूल को इकट्ठा करना, पत्थर के औजार बनाना और गुफाओं में चित्र बनाना। तो ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि महिला और पुरुष दोनों ने मिलकर कई काम एक साथ किया होगा। ये भी संभव है कि कुछ तरह के काम केवल महिलाएँ करती थी और कुछ काम केवल पुरुष। ऐसा अंदाज़ा लगाया जाता है कि या तो काम साथ में करते होंगे या ऐसा भी हो सकता है कि जो पुरुष थे वो शिकार करते हों और महिलाएँ फल मूल को इकट्ठा करते हों या शायद साथ में भी करते हों, ठीक है। इसके अलावा उपमहाद्वीप के अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग परंपराएँ रही होंगी। इसके बाद लोग धीरे धीरे जैसे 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 डेवलप होने लगे उन्होंने नई नई परंपराओं को भी सीख लिया। हुसंगी का सूक्ष्म निरीक्षण, ये एक जगह है जहाँ कई प्रकार के औजार मिले हैं। यह संभवतः आवास और उद्योग स्थल रहे होंगे जहाँ पर लोग रहते भी थे और औजार भी बनाते थे। कुछ छोटे पुरास्थलों में औजार बनाए जाने के प्रमाण मिले हैं। कुछ पुरास्थल झरनों के निकट थे। ज़्यादातर जो पुरास्थल है वो झरनों के निकट ही मिले हैं क्योंकि जहाँ पे पानी होता था लोग वहाँ पर रहना पसंद करते थे। अधिकांश औजार चूना पत्थर से बनाए जाते थे, ठीक है।
अब आता है पाषाण काल। हमने ये जो चैप्टर पढ़ा और इसके बाद के जो दो और चैप्टर्स हैं नेक्स्ट थर्ड एंड फोर्थ, ये तीनों ही चैप्टर पाषाण काल के हैं। पाषाण काल को तीन कालों में बांटा गया है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल। इस टॉपिक के लिए मैं एक सेपरेट video बनाऊंगी नेक्स्ट, ओके, तो उसमें मैं इसके बारे में पूरा बताऊंगी। और थैंक यू सो मच। और अगर आपको video अच्छा लगा हो तो आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को, और शेयर भी करना, लाइक भी करना। Thank you so much.